सो वेल, जैसा कि आप लोगों को पता है कि भाई अभी हमारे चैनल में चल रही है स्टूडेंट स्पेशल सीरीज, जहां पे हम बात करते हैं कुछ ऐसे टॉपिक्स को लेकर जिनसे आपके प्रेशर काफी ज्यादा कम हो जाए अपने रिजल्ट को लेकर। तो इसी सीरीज को हमने कंटिन्यू रखा था और काफी लोगों ने इस सीरीज को प्यार दिया, तो भाई सबको मेरे तरफ से भी। और यहाँ पे काफी लोगों ने मुझसे यहाँ पे कमेंट्स वगैरह में पूछा था कि भाई हमारे कुछ पेपरों में यहाँ पे मिसप्रिंट हुई थी, आउट ऑफ ब्लूप्रिंट हमें क्वेश्चंस पूछे गए थे, प्लस हमारे साथ में कुछ ऐसा हुआ कि यहाँ पे जो है क्वेश्चंस में बहुत सारी गलतियां देखने को मिली। तो क्या MP Board इन गलतियों के हमें बोनस मार्क देगा या नहीं देगा, और किस कंडीशन में और किन स्टूडेंट्स को बोनस मार्क्स मिलेंगे, उसके ऊपर आप एक वीडियो लेके आओ। तो ये आज का जो वीडियो है काफी स्पेशल आप लोगों के लिए होने वाला है, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम इसी के ऊपर बात करेंगे कौन से कौन से सब्जेक्ट में किन किन बच्चों को और कितने कितने यहाँ पे बोनस मार्क MP Board देगा। तो सिंपली इसको जानने के लिए आपको वीडियो को एंड तक देखना है। एंड अगर चैनल पे नए हो तो आपको तो पता है क्या करना है, do subscribe रीति रिवाज के अनुसार, और जान लेते हैं अपने MP Board का क्या है हाल। तो भाई सबसे पहले मैं तुम्हें बात आते हुए यही बता दूं कि देखो हमारे MP Board में इस बार काफी ज्यादा गलतियां देखने को मिली हो, चाहे पेपर लीक को लेकर हो या फिर अदर किसी प्रकार की भी आपकी यहां पे देखने को मिली है। तो यहां पे इसी को लेकर MP Board ने खुद एक्सेप्ट किया है कि यहाँ पे कुछ गलतियां पेपर में हुई हैं, और इसको लेकर उन्होंने कल की डेट में भी एक नोटिस जारी किया था, इससे पहले भी एक नोटिस जारी किया था जिसमें बोला था कि हम तुम्हें बोनस मार्क्स देंगे। मतलब कि चलो इतना तो अच्छा हुआ कम से कम कि MP Board को थोड़ी अकल आई और वो वहां पे बोनस मार्क्स आपके दे रहे हैं। मैं आपको बता देता हूं सबसे पहले कि किन किन सब्जेक्ट में कितने कितने आपको बोनस मार्क मिलेंगे, उसके बाद हम बात करेंगे कि भाई यहाँ पे जो है किसको वो बोनस मार्क दिए जाएंगे। सबसे पहले मैं तुम्हें बता दूं तो बोर्ड द्वारा बताया गया है कि कक्षा बारहवीं की फिजिक्स में पांच मार्क्स आपको दिए जाएंगे, जो कि कुछ गलतियों के कारण से ही आपको मिल रहे हैं। और सेकेंड है आपके कक्षा बारहवीं की ही अंग्रेजी के पेपर में भी आपको तीन अंक यहाँ पे दिए जाएंगे। कक्षा बारहवीं के हिंदी में दो अंक आपको मिलेंगे और कक्षा दसवीं के हिंदी में तीन बोनस अंक यहाँ पे आपको MP Board जो है इस साल देने वाला है। तो ये कुछ अभी जो है बोर्ड ने खुल के बता दिया कि हम इन इन सब्जेक्ट में इतने इतने मार्क्स तो देंगे, बाकी अदर सब्जेक्ट का यहाँ पे कुछ भी अभी तक MP Board नहीं बताया है कितने मार्क्स वहां पे देना है, कितने मार्क्स यहाँ पे नहीं देना है। ठीक है, तो अब ये किन बच्चों को दिए जाएंगे वो भी मैं तुम्हें बता देता हूं। ये जो मार्क्स दिए जाएंगे उन बच्चों को जिन बच्चों ने जो अगर कोई मिसप्रिंट हुआ है या आउट ऑफ ब्लूप्रिंट क्वेश्चन छपे थे जिनके द्वारा इन्हें मार्क ये वाले दिए जा रहे हैं, अगर उन क्वेश्चंस को यहाँ पे लिखने की भी कोशिश की है या प्रश्न क्रमांक डाला है या फिर क्वेश्चन वो लिख के आए हैं, आंसर नहीं भी लिखे हैं, तो ऐसी कंडीशंस में उन बच्चों को दिया जाएगा। मतलब कि जिन्होंने ट्राई करने की कोशिश की थी या क्वेश्चंस उन्होंने लिखे हैं, लेकिन उन बच्चों को इन बोनस मार्क का भागीदार नहीं बनाया जाएगा।
जिन बच्चों ने यहाँ पे उस क्वेश्चन को एकदम ही स्किप कर दिया, छोड़ दिया या लिखने का ट्राई ही नहीं किया या क्वेश्चन नंबर भी उसका डेडिकेटेड डाला नहीं है, मतलब वो क्वेश्चन को बच्चों ने ध्यान ही नहीं दिया, तो वैसे बच्चों को यहाँ पे वो बोनस मार्क्स नहीं दिए जाएंगे। बाकी अदर सभी जो बच्चों जिन्होंने यहाँ पे ट्राई करने की कोशिश की थी उनको यहाँ पे जो है दिया जाएगा, ये MP BOARD का कहना है। लेकिन मेरा ये कहना है कि ये कहीं ना कहीं गलत है। क्यों गलत है कि देखो यार, कुछ ऐसे भी बच्चे होते हैं जो बच्चे यहाँ पे ट्राई करने की कोशिश करें या फिर कुछ करें तो उनको जो पहले क्वेश्चंस आ रहे हैं, कंपलसरी बात है कि वो बच्चा पहले उसी को करेगा। अब वो अगर वो आउट ऑफ ब्लूप्रिंट या मिसप्रिंट में आ रहा है तो उसके तो वो दिमाग के ऊपर से ही जा रहा है ना, तो वो क्वेश्चन बोलेगा कि भाई चलो इसको छोड़ देता हूँ, जो आ रहा है वो कर रहा हूँ, तो वो क्वेश्चन में उसका तो नुकसान हो गया। अगर तुम उसकी जगह कोई अदर क्वेश्चन या फिर सही ब्लूप्रिंट देते तो बच्चा तो वो क्वेश्चन भी छोड़ता नहीं ना, वो वो भी ट्राई करता या कुछ करने की कोशिश करता। अब उसके दिमाग में वो क्वेश्चन घुसा ही नहीं तो बच्चा कहां से ट्राई करेगा। तो ऐसे कंडीशन में तुम उन बच्चों को दे रहे हो जो ट्राई कर रहे हैं और इन बच्चों को नहीं दे रहे हो, कहीं ना कहीं ये गलत है। लेकिन ये MP BOARD को समझना चाहिए। अब इसको लेकर ये क्या कहते हैं क्या करते हैं आने वाला समय बताएगा। लेकिन अभी जो मैंने आपको क्वेश्चंस बताए हैं कि इन इन क्वेश्चंस में आपको इतने मार्क्स मिलेंगे, इनको MP BOARD आपको बोनस मार्क देगा और 110% देगा। अब वो आपका रिजल्ट में आपको पता चल जाएगा। फिलहाल के सिर्फ इतना था। कोई अदर टॉपिक्स आपको चाहिए इस सीरीज में तो बिल्कुल बता देना, मैं नेक्स्ट वीडियो उसके ऊपर बनाने की कोशिश करूंगा। फिलहाल चैनल पे नए हो सब्सक्राइब कर दो ऐसे ही MP BOARD से जुड़ी हर एक खबर पाने के लिए। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।